दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है Mastershiksha. दोस्तों, आज हम बात करने जा रहे हैं अनुच्छेद एक से लेकर अनुच्छेद 35 तक के बारे में, जिसमें हम डिटेल से चर्चा करेंगे कि कौन से अनुच्छेद में क्या बातें बोली गई हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारा पहला अनुच्छेद की अगर हम बारे में बात करें तो sangh aur uske rajya kshetra आते हैं हमने पहले भाग के अंदर, ठीक है। और पहले भाग के अंदर चार अनुच्छेद है जो कि एक से लेकर चार तक है, ठीक है। तो इसके बारे में हम बात करते हैं कि अनुच्छेद एक से लेकर चार तक में कौन-कौन से अनुच्छेद हैं। अनुच्छेद एक में दोस्तों ये बोला गया है कि भारत में कुल 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं, और अगर किसी भी राज्य के बारे में डिटेल से जानकारी चाहिए तो अनुसूची एक को देखना पड़ेगा, यानी अनुसूची एक में जाना पड़ेगा, जिसमें अगर किसी भी राज्य के बारे में, किसी राज्य का क्षेत्रफल, किसी राज्य की जनसंख्या, किसी राज्य का दूसरे राज्यों के साथ कौन-कौन सी सीमा साझा करता है, इन सब चीज़ों के बारे में अगर आपको डिटेल से जानना है तो अनुसूची एक को देखना पड़ेगा। अब आते दोस्तों अनुच्छेद दो में। अनुच्छेद दो में ये बोलता है कि भारतीय संसद जो है वो किसी भी विदेशी राज्य को भारत में शामिल कर सकती है, ठीक है। जो कि सिक्किम जो था हमारा, सिक्किम जो था वो भारत का बाईसवां राज्य बना था 16 मई 1975 में। हमारा पैंतीसवां संविधान संशोधन हुआ था, जिसके तहत इसको सह राज्य बनाया गया था सिक्किम को। सिक्किम जो कि 1975 से पहले ये भारत का अंग नहीं था, ये एक विदेशी राज्य था, ठीक है। तो 1975 में इसको सह राज्य बनाया गया और छत्तीसवें संशोधन के तहत सिक्किम को पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था 16 मई 1975 को, ठीक है। इसके बारे में अनुच्छेद तीन के बारे में अब हम जानते हैं। अनुच्छेद तीन क्या बोलता है कि संसद जो है वो किसी भी राज्य में परिवर्तन कर सकती है, चाहे उसके नाम को लेके हो, चाहे उसकी क्षेत्रफल को लेके हो, चाहे उसके आकार को लेके हो, किसी भी चीज़ के बारे में इसमें जो है संसद जो है वो राज्य में परिवर्तन कर सकती है, वो भी बिना राष्ट्रपति की अनुमति के, ठीक है। तो पेप्सू जो हमारा एक राज्य था, पहले यूनियन राज्य था, जिसको अलग किया गया। पेप्सू का पूरा नाम था Punjab and East Patiala state union. इसको संसद ने उन्नीस में हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, पंजाब तथा चंडीगढ़ से अलग किया था, ठीक है। ये राज्य जो है यहाँ पे हम देख सकते हैं, ये जो है पेप्सू राज्य के नाम से ये शामिल था, ठीक है, जिसमें राजस्थान अलग से है। अनुच्छेद चार में क्या बोलता है? अनुच्छेद चार में बोलता है दोस्तों कि अनुच्छेद दो और तीन को अनुच्छेद 368 से बाहर रखा गया है। अब अनुच्छेद 368 क्या है? ये राष्ट्रपति को शक्ति देता है कि वह सरकार के द्वारा किए गए सभी कार्यों की समीक्षा करे और उनको लागू करवाने के लिए उन पर हस्ताक्षर करना अनिवार्य होता है, ठीक है। तो अनुच्छेद दो और तीन को लेके अगर संसद कोई भी परिवर्तन करती है, किसी राज्य को अपने देश में शामिल करती है या कोई भी राज्य जो है उसमें कोई भी परिवर्तन करती है, तो उसके लिए जो है वो राष्ट्रपति की अनुमति नहीं चाहिए होगी, ठीक है। तो इसमें यही बोला गया कि लेकिन अनुच्छेद दो और तीन के उपयोग करने पर राष्ट्रपति उन पर हस्ताक्षर नहीं करेगा और न ही उनकी समीक्षा कर सकता है, ठीक है। यानी राष्ट्रपति के पास पावर नहीं है कि अगर अनुच्छेद दो और तीन को लेकर अगर कोई भी संशोधन होता है या कोई भी चीज़ परिवर्तन होता है किसी भी राज्य में, तो राष्ट्रपति की अनुमति की जरूरत नहीं होती है।
अब आते हैं दोस्तों भाग दो में। भाग दो जो है वो सिटीजनशिप यानी नागरिकता के बारे में बात करता है तो अनुच्छेद पाँच से लेकर ग्यारह तक इसमें बात करी गई है। अनुच्छेद पाँच में दोस्तों ये बोला गया है, अनुच्छेद पाँच में जो है वो नागरिकता की परिभाषा दी गई है कि नागरिकता किस प्रकार की होनी चाहिए। तो नागरिकता जो है वो एक व्यक्ति के राज्य हाँ नागरिकता में बोला गया है एक व्यक्ति के राज्य या देश के नागरिक होने की स्थिति को दर्शाता है और ये एक आधिकारिक दस्तावेज़ होता है जो किसी व्यक्ति को उस देश के नागरिक के रूप में पहचानने में मदद करता है। ठीक है, नागरिकता जो है वो आमतौर पर जन्म, विवाह और नागरिकता परीक्षा या समाज सेवा के आधार पर प्राप्त की जा सकती है और नागरिकता के अधिकार और कर्तव्य भी होते हैं जिन्हें अपने कर्तव्यों को कर्तव्यों का परिवहन करना चाहिए, उनको मानना चाहिए। अनुच्छेद पाँच के अंतर्गत यह बोला गया कि आज़ादी के समय भारत में रह रहे सभी लोग जो है वो भारत के नागरिक होंगे, चाहे वो कोई भी हो। ठीक है, यानी पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले जितने भी लोग भारत में रह रहे थे उनको सभी को भारतीय का भारतीय नागरिकता मिली हुई है। इसके बाद अनुच्छेद छः में बोला गया कि पाकिस्तान से भारत आए सभी लोगों को नागरिकता मिलेगी, लेकिन अगर संविधान बनने के बाद अगर वो भारत में एंट्री कर दिए तो उन्हें उन पर परमिट रूल लागू होगा। 19 जुलाई 1948 के बाद से ही परमिट रूल लागू कर दिया जाएगा। यानी 19 जुलाई 1948 से पहले से अगर कोई भी व्यक्ति पाकिस्तान में रह रहा है और उसे भारत में आना है तो वो भारत में आ सकता है, उसको नागरिकता दी जाएगी। लेकिन अगर 19 जुलाई 1948 के बाद आया भारत में तो उसको जो है नागरिकता मिलने में थोड़ी समस्या लागू होगी, उस पर परमिट रूल लागू होगा। और फिर जो है हमारी जो संसद है, संसद में गृह मंत्रालय आता है, तो गृह मंत्रालय के अंतर्गत ये विचार किया जा सकता है कि उस व्यक्ति को नागरिकता दें या ना दें। अनुच्छेद सात में देखते हैं तो आज़ादी के बाद भारत से पाकिस्तान गए जो भी लोग थे, अगर वह संविधान बनने से पहले भारत में आ गए तो उनको भारत की नागरिकता मिलेगी। तो वही सेम इसमें नियम है कि भारत से पाकिस्तान गए हैं और फिर पाकिस्तान से वापस भारत आए हैं 19 जुलाई 1948 के बाद। ठीक है, 19 जुलाई 1948 के बाद आए तो भारत में परमिट रूल लागू होगा, और अगर 19 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस से अड़तालीस से पहले आ गए तो उन्हें भारत की नागरिकता आसानी से मिल जाएगी। अनुच्छेद आठ के बारे में बात करें तो अनुच्छेद आठ बोलता है कि भारत में कोई भी व्यक्ति विदेशी भ्रमण कर सकता है, उसकी नागरिकता उस बिहाफ पे नहीं छीनी जा सकती है। ठीक है, और अनुच्छेद नौ कहता है कि उसकी नागरिकता जो है वो सिर्फ केवल विदेशी नागरिकता लेने से उसकी नागरिकता समाप्त हो सकती है। इसके अलावा अगर कोई देश विरोधी गतिविधि कर रहा है तो उससे भी भारतीय नागरिकता समाप्त करी जा सकती है।
ठीक है, अनुच्छेद दस यही बोलता है। अनुच्छेद दस में बोला गया है कि भारतीयों को, भारतीयों की नागरिकता तभी बनी रहेगी जब तक वह कोई देश विरोधी गतिविधि नहीं करता। अगर कोई आप देश की एकता और अखंडता के खिलाफ कोई भी बात करते हैं, कोई भी कार्यवाही करते हैं, कोई भी कार्य करते हैं देश की एकता और अखंडता को भंग करने वाला, तो आपकी नागरिकता जो है अनुच्छेद दस के तहत भंग करी जा सकती है और आपकी नागरिकता छीनी जा सकती है। अनुच्छेद ग्यारह के बारे में बात करते हैं तो नागरिकता, अनुच्छेद ग्यारह बोलता है कि नागरिकता संबंधी जो भी कानून है उसको बनाने का अधिकार जो है वो संसद को दिया हुआ है और ये जो है गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। यानी किसी व्यक्ति को नागरिकता देनी है, नहीं देनी है, किस हिसाब से देनी है, उसका सारा जो जिम्मा है वो गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। हाँ तो दोस्तों, अब हम आते हैं भारत में नागरिकता प्राप्त करने की विधियों के बारे में जानते हैं। तो बाय बर्थ होता है, जिसमें जो भी बच्चा है वो भारत में अगर पैदा हुआ है तो उसको भारतीय नागरिकता मिल जाएगी। ठीक है, भारतीय नागरिकता मिलने के लिए उन्नीस सौ बासठ में परमिट रूल लागू किया, एक रूल लागू किया था। ठीक है, जिसके अंतर्गत ये बोला गया कि माता या पिता में से कोई भी भारत का होना चाहिए तो उसको नागरिकता मिल जाएगी बाय बर्थ के आधार पर। फिर इसके बाद है बाय डिसेंट। बाय डिसेंट में क्या होता है कि पिता के आधार पर, वंश के आधार पर जो दिया जाता है, वंश जो है वो पिता से चलता है, तो वंश के आधार पर ये दिया जाता है। ठीक है, वंश के आधार पर जो है बाय डिसेंट के आधार पर दिया जाता है कि माता पिता जो है वो भारत का होना चाहिए, उसको फिर बाय डिसेंट के आधार पर नागरिकता मिल जाएगी। इसके बाद है बाय रजिस्ट्रेशन। बाय रजिस्ट्रेशन में क्या होता है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन के अंदर व्यक्ति जो है कम से कम सात वर्ष भारत में रहना चाहिए और भारत में विवाह करना चाहिए। सात वर्ष और विवाह, ये मैंडेटरी है। इसके बाद में जो है व्यक्ति जो है सात वर्ष के अंदर अंदर कोई जो भी विदेशी व्यक्ति है वो अगर विवाह करता है और कोई भी गलत कार्य नहीं करता है, किसी व्यक्ति के साथ में या कोई भी गलत कार्य में संलिप्त नहीं पाया जाता है, तो उसको बाय रजिस्ट्रेशन के माध्यम से जो है वो भारत में भारत का नागरिक का दर्जा दिया जाता है। फिर इसके बाद दोस्तों बाय नेचुरलाइजेशन आता है। नेचुरलाइजेशन बाय रजिस्ट्रेशन का जो दोस्तों ये है, इसका एडवांस रूप जो है वो एनआरसी है। ठीक है, एनआरसी के अंदर क्या होता है कि आ, कोई भी भारत के जो पड़ोसी राज्य हैं उनमें से कोई भी अल्पसंख्यक, धार्मिक रूप से अल्पसंख्यक कोई भी व्यक्ति अगर भारत की नागरिकता लेना चाहता है, अगर उसको धार्मिक उत्पीड़न हो रहा है उसके साथ वहाँ पे, तो वो भारत में नागरिकता ले सकता है, उसको सीएए के जरिए आसानी से भारत में नागरिकता मिल जाएगी। फिर इसके बाद है दोस्तों बाय नेचुरलाइजेशन। नेचुरलाइजेशन में क्या होता है कि कम से कम व्यक्ति को दस वर्ष जो है वो भारत में बिताना होता है और कोई भी भारतीय भाषाओं में से जो अनुसूची आठ में जो भारतीय भाषाएँ दी गई हैं, बाईस भाषाएँ, उनमें से कोई एक भाषा जो है वो आनी चाहिए, तो उसको बाय नेचुरलाइजेशन के जरिए जो है वो नागरिकता मिल जाएगी। इसके अलावा उसको कला और विज्ञान में रुचि होनी चाहिए, तो इसके ज़रिए भी उसको नागरिकता मिल सकती है बाय नेचुरलाइजेशन के ज़रिए।
इसके बाद है बाय एक्वायर्ड टेरिटरी, यानी अगर कोई भारत भारतीय देश, भारत जो है वो अगर किसी अन्य देश पे कोई कब्जा कर लेता है तो उसको, उसके नागरिकों को भी भारतीय नागरिक का दर्जा दिया जाता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे भारत में नागरिकता प्राप्त करने की पांच विधियां हैं जिसके बारे में हमने जान लिया है। इसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं NRI, non resident India. NRI क्या होता है दोस्तों कि कोई भी व्यक्ति जो है वो भारत के बाहर अगर कोई आ, काम करता है, ठीक है, विदेशों में कोई काम कर रहा है तो उसको एनआरआई बोला जाता है, क्योंकि कम से कम वो छः छः महीने जो है वो भारत से बाहर रहता है तो उसको एनआरआई का दर्जा मिल जाता है। इसके अलावा दोस्तों ओवरसीज़ सिटीजन होता है। ओवरसीज़ सिटीजन के बारे में हम बात करते हैं। ओवरसीज़ सिटीजन में दोस्तों की लक्ष्मीमल सिंघवी द्वारा 2005 में 2005 में एक समिति द्वारा ये चीज़ जोड़ी गई ओवरसीज़ सिटीजनशिप की अवधारणा। इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जब आ, कोई भी व्यापारी या कोई भी कंपनी का मालिक, बड़ी बड़ी कंपनियों का मालिक को ये ओवरसीज़ सिटीजनशिप दी जाती है। इसमें क्या होता है कि अगर कोई भी अमीर व्यक्ति या जो आ, कारोबारी व्यक्ति है वो अगर भारत के बाहर कहीं विदेश में जाके नागरिकता ले लेता है, ठीक है, और अगर उसे वापस भारत में आना है तो बिना वीज़ा पासपोर्ट के ज़रिए, बिना वीज़ा के ज़रिए वो भारत में आ सकता है, वो होता है ओवरसीज़ सिटीज़न। इसके बाद दोस्तों वीज़ा, कि अगर हमें किसी भी देश में अगर एंट्री करनी है तो उस देश की परमिशन लेनी होती है, उसी परमिशन को हम वीज़ा बोलते हैं, ठीक है। इसके बाद दोस्तों आता है पासपोर्ट। पासपोर्ट क्या होता है कि हम जिस देश के नागरिक हैं उस देश द्वारा ये जारी किया जाता है पासपोर्ट, और उस देश की नागरिकता को दर्शाता है कि हम कौन से देश के निवासी हैं, कौन से देश के नागरिक हैं। इसके अलावा दोस्तों C A A, citizenship amendment act, ठीक है, इसमें दोस्तों क्या होता है कि इसमें जो भी भारत के बाहर रह रहे सी ए ए और एन आर सी जो है वो भारत के बाहर कोई भी जो भारत के पड़ोसी देशों में रह रहे अल्पसंख्यक लोग हैं जिनको धार्मिक उत्पीड़न का सामना कर, करना पड़ रहा है, तो वो भारत में शामिल हो सकते हैं सी ए ए और एन आर सी के ज़रिए। इसके अलावा एन पी आर जो है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, इसके अंदर क्या होता है कि हम अपनी जनसंख्या का जो है जनसंख्या को देखते हैं। इसके अलावा नागरिकों को भी इसमें गिना जाता है कि भारतीय नागरिक कितने हैं। ठीक है दोस्तों, नागरिकता हमारी यहीं समाप्त होती है। अब आते हैं हम फंडामेंटल राइट्स पे। फंडामेंटल राइट्स क्या होते हैं दोस्तों? एक व्यक्ति के मौलिक अधिकार होते हैं जो भी किसी भी व्यक्ति को जीवन निर्वाह के लिए अनिवार्य होते हैं। भाग ये जो है फंडामेंटल राइट वो हमारे भाग तीन के अनुच्छेद बारह से पैंतीस के अंदर शामिल है। अनुच्छेद बारह से तेरह के बारे में हम बात करें तो अनुच्छेद बारह कहता है कि ये राज्य की परिभाषा देता है, अर्थात अर्थात राज्य क्या होता है दोस्तों? राज्य एक ऐसा जो है संस्था है जो अपने नियम कानून खुद बनाता है। तो राज्य जो है अपने नियम कानून खुद बनाता है, वह राज्य राज्य कहलाता है। जो भी अपने नियम कानून खुद बनाता है वह राज्य कहलाता है। इसमें यूपीएससी, ठीक है, यूपी यूपीएससी आ गया। इसके अलावा रेलवे आ गया, रेलवे अपने कानून खुद बनाता है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों और भी कई संस्थाएँ हैं, जैसे संसद हो गई, तो वो भी एक तरीके से राज्य कहलाती है। इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद तेरह के अंदर मौलिक अधिकारों का अल्पीकरण की बात बोली गई है, अर्थात कोई भी हमारे जो अधिकार हैं वो पूर्ण नहीं है, उसमें कहीं ना कहीं रुकावट है, ठीक है, नकारात्मक अधिकार जो है वो हमको मिले हुए हैं, ठीक है। ये हमारे अधिकार तभी तक, इसमें अनुच्छेद तेरह में ये बोलता है कि हमारे अधिकार जो है वो तभी तक वैलिड है जब तक हम किसी दूसरे के अधिकारों का हनन नहीं कर रहे हैं, ठीक। दोस्तों अब हम बात करते हैं अनुच्छेद चौदह से अठारह की, जो कि समानता का अधिकार प्रोवाइड करवाता है, ठीक है। अनुच्छेद चौदह के अंतर्गत कानून के समक्ष समानता और कानून का समान संरक्षण की बात बोली जाती है। जो कानून के समक्ष समानता है ये यूके के संविधान से लिया गया, ब्रिटेन के, और कानून का समान संरक्षण जो है ये यूएसए के संविधान से लिया गया, ठीक है, अमेरिका के संविधान से लिया गया है, ठीक है। अनुच्छेद पंद्रह कहता है, अगर हम इसके बारे में डिटेल से जानें, कानून के समक्ष समानता यानी कानून जो है वो सबको समान मानता है। इसके अलावा कानून का समान संरक्षण जो है वो कानून जो है वो सबके लिए एक बराबर है। अनुच्छेद पंद्रह कहता है कि जाति, धर्म, लिंग तथा जन्म स्थान के आधार पर कोई भी भेदभाव जो है वो नहीं हो सकता किसी भी व्यक्ति के साथ में। अगर कोई भी भेदभाव होता है तो अनुच्छेद बत्तीस के तहत आप डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट में जा सकते हैं। इसके अलावा अनुच्छेद सोलह की अगर हम बात करें तो लोक नियोजन में समानता की बात बोलता है, जो कि सरकारी नौकरियों में समानता की बात बोली जाती है। अनुच्छेद सत्रह की बात करें तो अस्पृश्यता का अंत यानी जो भी छुआछूत की मनाही का बात बोलता है। अनुच्छेद अठारह जो है वो उपाधियों के अंत बोलता है कि सभी प्रकार की उपाधियाँ खत्म होती हैं, जो कि मिलिट्री यानी सैन्य और शैक्षणिक, सैन्य और शैक्षणिक अर्थात अर्जित करी हुई जितनी भी जो हमारी उपाधियाँ हैं उनको हम रख सकते हैं, जो कि सरकार द्वारा दिए जाते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों अनुच्छेद उन्नीस से बाईस जो कि स्वतंत्रता का अधिकार हमारा देता है। अनुच्छेद उन्नीस की अगर हम बात करें दोस्तों, उन्नीस के अंदर कुल सात अनुच्छेद आते हैं, ठीक है, अनुच्छेद उन्नीस के अंतर्गत। अनुच्छेद उन्नीस की अगर हम बात करें टोटल सात अनुच्छेद आते हैं, जिसमें अनुच्छेद उन्नीस के एक में अभिव्यक्ति, अनुच्छेद उन्नीस के दो में सभा, अनुच्छेद उन्नीस के तीन में संगठन, अनुच्छेद उन्नीस के चार में घूमने, अनुच्छेद उन्नीस के पाँच में बसने, अनुच्छेद उन्नीस के छः में संपत्ति और अनुच्छेद उन्नीस के सात में व्यवसाय की स्वतंत्रता है, जिसमें अनुच्छेद उन्नीस का छः जो है संपत्ति का अधिकार उसको समाप्त कर दिया गया है।
ठीक है, जो कि चौवालीसवां संविधान संशोधन द्वारा मोरारजी देसाई की सरकार द्वारा किया गया था। इसको एक बार रिपीट कर लेते हैं। सब अभिव्यक्ति, सभा, संगठन, घूमने, बसने, संपत्ति और व्यवसाय का अधिकार। ठीक है, ये 19 अनुच्छेद 19 को संविधान की रीढ़ भी बोला जाता है। अनुच्छेद 20 की अगर हम बात करें दोस्तों, अनुच्छेद 20 क्या कहता है? अनुच्छेद 20 में जो है वो तीन प्रकार के जो है अधिकार दिए जाते हैं, जिसमें पहला है एक्स पोस्ट फैक्टो। इसमें क्या होता है कि किसी व्यक्ति को सजा सुनाने के लिए गुनाह करने अर्थात अपराध जब किया है तो उसी समय का कानून लगेगा, ना कि बाद का। ठीक है, अनुच्छेद 20 का दो बोलता है कि डबल जियो पार्टी अर्थात एक ही अपराध की एक ही बार सजा हो सकती है, दो बार नहीं हो सकती है। इसके अलावा अनुच्छेद 20 का तीन बोलता है सेल्फ इंक्रिमिनेशन, सेल्फ इंक्रिमिनेशन अर्थात किसी भी व्यक्ति को खुद के खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता, यानी कोर्ट जो है व्यक्ति के खुद का जो गवाही है वो नहीं मान सकती है। इसके अलावा अनुच्छेद 21 जो है वो प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता की बात बोली जाती है, प्राण, लाइफ एंड पर्सनल लिबर्टी। ठीक है, प्राण में क्या होता है दोस्तों, आत्महत्या के लिए कोई भी प्रेरित नहीं कर सकता, अगर कोई प्रेरित करता है तो उस पर जो है वो केस चलेगा। इसके अलावा दैहिक स्वतंत्रता में यानी हमारी पर्सनल लिबर्टी में हम एकांतवास अपना सकते हैं। प्राण वाली सुरक्षा में दोस्तों क्या होता है कि पर्यावरण को अगर आप नुकसान पहुंचाते हैं तो फाइन लगता है, अर्थात अगर आप गाड़ी का पॉल्यूशन ठीक तरीके से नहीं करवाते हैं तो उस पर आपको फ़ाइन देना पड़ता है एग्जाम्पल के लिए। इसके अलावा दैहिक स्वतंत्रता में पर्सनल लिबर्टी में आप देश विदेश का भ्रमण कर सकते हैं। ठीक है, प्राण प्राण की स्वतंत्रता में दोस्तों क्या होता है कि बाइक चलाते समय हेलमेट का उपयोग किया जाता है, क्योंकि आप जो है वो देश की संपत्ति हैं और आपकी जान जो है वो आप खुद नहीं ले सकते। इसके अलावा दैहिक स्वतंत्रता में क्या होता है, निजता का अधिकार, राइट टू प्राइवेसी आता है, जिसके अंदर कोई भी आपका फ़ोन जो है वो चेक नहीं कर सकता लॉक खोल के, ठीक है, जब तक आपकी अनुमति ना हो। इसके अलावा दोस्तों अगला इसमें है दैहिक स्वतंत्रता में है व्यभिचार। व्यभिचार जो है वो इसको इंग्लिश में अडल्ट्री बोलते हैं। अडल्ट्री में क्या होता है कि अगर कोई दोस्तों एक्सटर्नल अफेयर, जो कि एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर अगर किसी व्यक्ति ने चला रखा है तो उसको अगर कोई प्रूफ कर देता है तो उसके ज़रिए जो है आसानी से तलाक मिल सकता है। इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद 21 की बात करें, अनुच्छेद 21 के क की, अनुच्छेद 21 का क हमें शिक्षा का अधिकार देता है। ठीक है, शिक्षा का अधिकार जो कि 6 से 14 वर्ष के लिए बच्चों के लिए अनिवार्य एवं निःशुल्क शिक्षा की व्यवस्था की गई है। इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद 22 की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद 22 जो है वो गिरफ्तारी से संरक्षण प्रदान करता है। गिरफ्तारी जो है वो दो प्रकार की होती है, दंडात्मक और निषेधात्मक, पुनिटिव और नेगेटिव। ठीक है, पुनिटिव में दोस्तों क्या होता है दंडात्मक में क्या होता है कि कोई भी व्यक्ति ने अपराध कर दिया, उसी के बाद गिरफ्तारी होगी। इसके अलावा व्यक्ति को अगर गिरफ्तार कर रहे हैं तो बिना वारंट के गिरफ्तार नहीं कर सकते। इसके अलावा 24 घंटे के अंतर्गत इसके अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होता है और आप वकील भी रख सकते हैं इसमें, ठीक है। इसके अलावा निषेधात्मक अधिकार में, निषेधात्मक अधिकार में क्या होता है दोस्तों कि अपराध करने से पहले ही आपकी गिरफ्तारी हो जाती है। अगर पुलिस को आप पे शक है कि आप आने वाले समय में कोई अपराध कर सकते हैं तो उससे पहले ही आपकी गिरफ्तारी कर दी जाती है और इसमें वारंट के बिना भी पुलिस जो है वो आपको गिरफ्तार कर सकती है। इसके अलावा 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के पास पेश करना भी इसमें अनिवार्य नहीं है, यानी वो जब चाहे छः महीने के लिए कम से कम आपको जेल में डाल सकती है। इसके अलावा आप इसमें वकील भी नहीं रख सकते अपनी सुरक्षा के लिए। इसके बाद दोस्तों कुछ निषेधात्मक कानून है, इसके बारे में हम बात करते हैं, जिसमें आफ्सपा, आफ्सपा दोस्तों क्या है कि ये एक सैन्य कानून है जिसमें अगर गवर्नमेंट को लगता है कि कहीं पे भी अशांति हो रही है तो वहाँ पे आफ्सपा लगा सकते हैं, जिसमें मिलिट्री जो है वो सारे नियम कानून अपने हिसाब से मेंटेन करती है, ठीक है, जैसे जम्मू कश्मीर में और पूर्वोत्तर भारत में हो रहा था, नागालैंड में। इसके अलावा दोस्तों टाडा, टाडा क्या है, टेररिस्ट एक्टिविटी को ख़त्म करने के लिए टाडा एक्ट बनाया गया था, जो कि वर्तमान समय में ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। इसमें इसके इसका बहुत ज़्यादा दुरुपयोग के कारण ही इसको ख़त्म कर दिया गया था। इसके अलावा दोस्तों हम पोटा की बात कर रहे हैं, पोटा भी एक टेररिज्म एक्ट है, ठीक है, प्रिवेंशन ऑफ टेररिज्म एक्ट। तो इसके अंदर भी आतंकवादियों को ख़त्म करने के लिए, आतंकवादियों का सफाया करने के लिए ये कानून लाया गया था और इसकी भी वर्तमान समय में इसको ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। टाडा पोटा के ज़रिए ही जो है वो संजय दत्त को जेल हुई थी। इसके बाद दोस्तों मीसा की बात करें तो मीसा भी एक इंटरनल सिक्योरिटी एक्ट है, ठीक है, maintenance of internal security act. इसके अंदर भी जो है हम आतंकवादियों और देश की एकता और अखंडता से जुड़े जो है, अगर कोई व्यक्ति देश की एकता और अखंडता को भंग भंग करता है तो उसको मीसा के जरिए गिरफ्तार किया जा सकता था। इन दोस्तों चारों कानून में, चारों कानून में ऐसा था कि अगर आप व्यक्ति जो है अपने आप को गिरफ्तार करवा रहा है तो ठीक है, वरना उसको शूट एट साइट का ऑर्डर भी वो दे सकते हैं, डायरेक्ट शूट भी कर सकते हैं उसको। इसके बाद दोस्तों नास N S A, N S A जो है नेशनल सिक्योरिटी एक्ट, जिसको रासुका भी बोलते हैं, राष्ट्रीय सुरक्षा कानून, ठीक है। दोस्तों इसके अंदर देश की सुरक्षा से जुड़े कानून जो है वो शामिल हैं और इसमें अगर देश की सुरक्षा को कोई भंग करने की कोशिश करता है तो उसको एनएसए लगा के उसको गिरफ्तार कर लिया जाता है और इसमें मिनिमम आपको छः महीने जेल में रहना पड़ सकता है, जिसमें कोई भी वारंट, ठीक है, या आप कोई भी वकील या 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश भी नहीं हो सकते हैं। इसके अलावा राज्य सरकार इसको जब तक चाहे तब तक के लिए उसको बढ़ा सकती है।
इसके बाद दोस्तों यूएपीए आता है, जिसमें unlawful activity of prevention act जो कि शामिल है। यानी अगर हम आप कोई भी नियम कानून को भंग करते हैं तो उसके ज़रिए यूएपीए लगा के आपको जेल में डाला जा सकता है। ठीक है दोस्तों, अब हम बात करते हैं अनुच्छेद तेईस चौबीस की, जो कि शोषण के विरुद्ध अधिकार देता है। अनुच्छेद तेईस जो है बलाश्रम, बेगारी, मानव तस्करी और बधुआ मजदूरी का निषेध करता है। और अनुच्छेद चौबीस जो है वो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चों को खतरनाक काम, जैसे पटाखा बनाने की फैक्ट्री, कोई भी बिजली के काम, कोई भी बिल्डिंग बनाने के काम में, इन सब कामों में जो है खतरनाक कामों में नहीं लगा सकता है। ठीक है, अनुच्छेद 25 से 28 की बात करें दोस्तों, अनुच्छेद 25 से 28 जो है वो धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार देता है, जो कि अनुच्छेद 25 जो है वो धार्मिक कार्यों को करने के लिए व्यक्तिगत स्वतंत्रता देता है। अर्थात आप किसी भी धर्म को अपनाने, उसकी पूजा पाठ करने, उसकी उपासना करने का अधिकार देता है। इसके अलावा अनुच्छेद 26 जो है वो धार्मिक कार्यों को करने की सामूहिक स्वतंत्रता देता है। अर्थात आप जो है अपने धार्मिक कार्यों से जुड़े जो भी संगठन है उसको, उसका निर्माण करने की आपको स्वतंत्रता है। अनुच्छेद 27 के अंतर्गत धार्मिक कार्यों के धन पर टैक्स नहीं लगेगा। अर्थात कोई भी धार्मिक कार्य अगर हम कर रहे हैं, कोई भी धार्मिक चंदा वगैरह मिल रहा है तो उस पर कोई भी टैक्स नहीं लगाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद 28 की अगर हम बात करें तो सरकारी विद्यालयों अर्थात सरकार के पैसों से चल रहे कोई भी विद्यालय जो है उसके अंदर धार्मिक शिक्षा नहीं दी जा सकती है। इसके बाद दोस्तों अनुच्छेद उनतीस तीस जो कि शिक्षा एवं संस्कृति का अधिकार है, अनुच्छेद उनतीस के अंतर्गत धर्म, जाति, संस्कृति, भाषा के आधार पर शिक्षा से वंचित नहीं किया जा सकता। दोस्तों ये केवल अल्पसंख्यकों के लिए है। अल्पसंख्यक अर्थात धार्मिक रूप से कोई भी अगर अल्पसंख्यक है तो उसको जो है धर्म, जाति, संस्कृति के आधार पर शिक्षा से वंचित नहीं किया जा सकता है। और अनुच्छेद तीस के अंतर्गत वह अल्पसंख्यक जो है वो अपनी संस्था खोल सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अल्पसंख्यक अपनी संस्था खोल सकते हैं। इसके अलावा अनुच्छेद इकतीस जो है वो संपत्ति का अधिकार देता है, जो कि चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा मोरारजी देसाई की सरकार ने इसको समाप्त कर दिया गया था। ठीक है, इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस जो है वो संविधान का रीढ़ कहा जाता है, जो कि संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। जो इसके जरिए सुप्रीम कोर्ट जो है वो पांच, अनुच्छेद बत्तीस के जरिए ही सुप्रीम कोर्ट जो है वो पांच प्रकार के रिट जारी कर सकता है, जिसमें पहला बंदी प्रत्यक्षीकरण, यानी 24 घंटे के अंदर अंदर जो भी गिरफ्तार किए हुए व्यक्ति को पेश करना है कोर्ट के सामने। इसके अलावा अधिकार परीक्षा, अगर कोई भी आ, सरकारी व्यक्ति अगर अपने अधिकार से ज़्यादा काम कर रहा है तो वो गवर्नमेंट जो है, सुप्रीम कोर्ट जो है वो उस व्यक्ति से पूछ सकती है आप किस अधिकार से आप ये कार्य कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों परमादेश, जो परमादेश है वो जो है सुप्रीम कोर्ट जो है वो निचली अदालत से जो है कोई भी केस जो है वो ऊपर ऊपर की अदालत में भेज सकती है। इसके अलावा प्रतिषेध, यानी निचली अदालत के कोई भी फैसले को जो है वो सुप्रीम कोर्ट रद्द करके वो खुद दोबारा से सुनवाई कर सकती है। इसके अलावा उत्प्रेक्षण रेट, यानी अर्थात कोई भी व्यक्ति जो है वो अपने कार्यों का सही ढंग से निर्वहन नहीं कर रहा है तो अनुच्छेद बत्तीस के ज़रिए जो है वो सुप्रीम कोर्ट जो है उस व्यक्ति पे उत्प्रेक्षण रेट लगा के उससे ये पूछ सकती है कि आप किस वजह से आप काम नहीं कर रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों अनुच्छेद तैंतीस से पैंतीस की अगर हम बात करें तो अनुच्छेद तैंतीस के अंतर्गत पुलिस, सेना और गुप्तचरों तथा मीडिया के अधिकारों को सीमित करता है, क्योंकि ये इन सभी लोगों के पास में देश की खुफिया जानकारी होती है और अगर ये खुफिया जानकारी किसी विदेशी के हाथ में लग गई तो ये काफ़ी ज़्यादा देश को नुकसान हो जाता है। तो इसकी वजह से इन मीडिया के अधिकारों को सीमित कर दिया गया है। इसके अलावा देश के किसी भी हिस्से में अनुच्छेद चौंतीस के तहत देश के किसी भी हिस्से में अगर अशांति है तो उसमें मार्शल लॉ लगाया जा सकता है। इसके अलावा दोस्तों संसद ऐसे कानून बनाएगी अनुच्छेद 35 के ज़रिए जिससे लोगों के मूल अधिकारों को प्रभावी बनाया जा सके। ठीक है, तो दोस्तों हमारा अनुच्छेद अनुच्छेद एक से लेकर अनुच्छेद पैंतीस तक के अंतर्गत सारे अनुच्छेद हमारे समाप्त होते हैं। तो दोस्तों अगर ये वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो कृपया इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।